जहीं दोस्तों मेरा नाम है सुफ्यान, अगस्त का माइना खतम हो चुका है, आज 30 अगस्त है, सेप्टमबर के मन्त में बहुत सारे फोन्स लाँच हो रहे हैं, चलो सारे फोन्स के बारे बताता हूँ, देखो यार हमारे अपकमिंग स्मार्टफोन के लिस्ट में एपल साल मे एक बार आता है, तो इस बार ही हम लोग एपल से ही शुरू करते हैं, आइफोन 15 सीरीज के आइफोन सेप्टमबर के बारा तारी को लाँच हो रहे हैं, एपल खुद अपने लाँच इवेंट के डेट को अफिशली रिलीस कर दिया है, और यार इस बार आइफोन 15, आइफो और एक नया एरपॉड भी हो सकता है, तो बहुत सार ऐसे प्रोड़क्ट्स हैं जिसके चक्कर में पब्लिक वेट कर रही है, वैसे आप पता हो आप किसके लिए वेट कर रहे हो, रियल्मी की बात करते हैं, रियल्मी C51 और रियल्मी नार्जो 60X, ये दो स्मार्टफोन वीडियो भी बनाया था मैं, आई बटन पर दे दूँगा, क्लिक करके देख लीजिएगा, और जो रियल्मी GT Neo 6 है, इसके लाँच होने के चांसे थोड़े कम है, सेप्टमबर के मन्त में नहीं आएका शायर, अक्टूबर के मन्त में वो दिखाई देगा, ऐसे रूमर्स है लेकिन कुछ पता चलेगा तो मैं बताऊंगा, रियल्मी की यही प्लाइंस है, सैमसंग की बात कर लेते हैं, सैमसंग एलक्सी S23 Fan Edition, ऐसे रूमर्स हैं कि सेप्टमबर के पहले वीक में ये स्मार्टफोन ग्लोबली लाँच हो जाएगा, और अगर किस्मत और अच्छी रही तो ये फोन हमें सेप्टमबर एंड तक इंडिया में भी दिखाई दे देगा, या फिर जब ये ग्लोबली लाँच होगा, तो उसी इवेंट में ये इंडिया में भी डेब्यू मार सकता है, ऐसे इंफ्रमेशन बाहर निकल के आए हैं, लेकिन ये जो फोन है सेप्टमबर म हैं कि वो फोन भी इंडिया में आ सकता है, तो इंडिया लाँच को लेकि ये इंफ्रमेशन से, वैसे आप बताओ यार S23 FE का वेट कर रहे हो, अब वेट करने का कोई तुप बनता है, आईकू की बात कर लेते हैं, आईकू Z7 Pro ये स्मार्टफोन 31 अगस्त को इंडिया में ल आईकू नियो 8 SE, ये सप्टमबर के मत में चाना में लाँच होगा, सप्टमबर एंड होते होते तक, अब देखते हैं वाई, एतना ही इंफ्रमेशन से मैं आपको बता दिया, आईकू की उपर चर्चा कर लिए, तो वीवो को कैसे छोड़ सकते हैं, वीवो V29 सीरीज के फो सप्टमबर एंड तक लाँच होगे, तो इंडियाल लाँच भी आपको उसी के करीब पे दिखाई देगा, और अगर हम लोग इंफ्रमेशन से निकाल लें वीवो के बारे में, तो वीवो T2 Pro शायद ही लाँच होगा, सेप्टमबर के मत में, और भाई, रूमर्स ऐसे हैं जो आइकू Z7 Pro है वही वीवो T2 Pro बन जाएगा, हाँ, वीवो रिब्रैंड कर देगा, ऐसे रूमर्स हैं, ऐसे वीवो T2 Pro एक्जिस्ट नहीं करता है, ना सडिविकेशन पे, ना इसका मॉनिकर कन्फरम हुआ है, कुछ अगर पता चलेगा तो बताओंगा, और हाँ यार, व स्मार्टफोन सेप्टमबर के मंत में इंडिया में डेब्यू करेगा, और ग्लोबली भी लांच होगा, ओपो इंडिया ओफीचली एक्स एप में कन्फरम कर चुके हैं, वैसे अल्रेडी मैं वीडियो बना दिया था, इसके उपर कल ही अप्लोड किया था, हाई बटन पर द अनों स्मार्टफोन टेना सेटिफिकेशन पर पकड़ा गया था, ये फोन चैना में लांच हो सकते हैं, ओपो के लिकर ये इंट्रोमेशन से यार, ओपो के उपर बात कल लिए तो पोको को कैसे बुल सकते हैं, सब्टमबर के मंत में पोको शान्ती राएगा, इसको कोई बता दिया मैं कि पोको F5 GT globally launch हो सकता है, ऐसे तो पोको शान्ती रहेगा यार, और कोई इंफिमेशन नहीं है, पोको के उपर चर्चा कल लिए तो Redmi को कैसे भूल सकते हैं, Redmi Note 13 सीरीज के फोन्स सेप्टमबर एंड तक चाना में लांच हो जाएंगे, Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro, Redmi Note 13 Pro Plus, समझ तीन फोन्स के तो rumors हैं, देखो मेरे भाई लोग, यह जो Redmi Note 13 सीरीज के फोन्स हैं, यह चाना में लांच हो रहे हैं, Indian launch जो होगा Redmi Note 13 सीरीज का वो अगले साल होगा, ऐसे बहुत सारे फोन्स हैं जो पहले चाना में लांच हो गए हैं, लेकिन वो अगले साल इंडिया में ना, Honor Tech की बाद कर लेते हैं, हमारे मादव सेट सर Honor 90 को लाँच करेंगे, लाँच देट तो बाहर निगल के आया था, September का एक कई सारिक, अब देखते हैं वाई, कब तोक Honor 90 इंडिया में आता है, शाउमी को कैसे भूल सकते हैं, शाउमी को जो करना था, वो अगस के मंद में कर चुका है, अपने मैंगे मैंगे फोन्स को लाँच कर चुका है, लेकिन September के मंद में वो सांथ नहीं रहेगा, September end होते होते तक, या फिर September के एकदम स्टार्टिंग में, वो अपने शाउमी 13T सीरीज के फोन्स को लाँच कर देगा, Motorola की बात कर लेते हैं, Motorola तो भाई, बहुत सारे अपने फोन्स को लाँच कर रहा है, पहली बात तो September के एक तारिक को, Moto G84 5G को इंडिया में लाँच कर देगा, और अगर Chinese लाँच की बात कर लें, तो Moto G54 5G और Moto H40 Neo, ये दोनों स्मार्टफोन सेप्टेंबर के पांस तारिक को चाना में लाँच हो रहे हैं, और अभी बात खतम नहीं होता है, दो फोन्स है, Motorola के वो भी लाँच हो सकता है, सेप्टेंबर एंड तक, रूमर्स हो आये थे, एक का नाम होगा Moto H2023, एक का नाम होगा Moto H2023, Motorola के यही प्लान से है, टेक्नो की बात करता है, टेक्नो अपने फिलिपबल फोन को लाँच कर सकता है, टेक्नो फैंटम वी फिलिप, ऐसे ही करके कुछ नाम होगा, और अपने बजट कैटिगरी के अंदर में भी एक फोन को लाँच करेगा, मतलब कि एकदम एंट्री लेवल का फोन, बस यार, टेक्नो की यही इंटमेशन है, इन्फिनिक्स की बात कर लें, तो इन्फिनिक्स 035G IQ Z7 Pro से भिड़ने के लिए लाँच हो रहा है, देख लो इसका प्री ओडर डेट भी आपको दिखा रहा हूँ मैं, देखो यार, इन्फिनिक्स अपने बजट कैटिगी के अंदर में तो फोन को लाँच करता ही रहता है, होट सीरिस के अंदर में, प्ले सीरिस के अंदर में, वो करेगा सेप्टेमबर के मन्त में, लेकिन इन्फिनिक्स के तरफ से यही इंटमेशन थे, वन प्लस की बात करते हैं, वन प्लस एस्टू प्रो यह स्मार्टफोन नहीं है, सब आवाई बोल दे रहे हैं, अभी तक OnePlus H2 Pro कहीं पर भी कोई भी certification क्लियर ने किया है, इंडिया के लिए, अभी तक यह जो phone है OnePlus H2 Pro, इंडिया के BIS certification को क्लियर ने किया है, तो as of now, यह मान के चलो कि यह phone September के अमत में नहीं आएगा, लेकिन tension मतलो, जैसे यह इंडिय यह के BIS certification को क्लियर करता है, मैं आपको tech news में update कर दूँगा, और रहा सवाल OnePlus के foldable phone, OnePlus Open का, यह तो August में launch होने वाला था, OnePlus Announce भी किया था कि वो August में unveil करेगा, फिर रूमर्स आये थे कि August के 29 तारी को launch होगा, लेकिन 29 तारी को तो OPPO 1N3 Flip लाँच हुआ, OnePlus के foldable phone का कोई चाहते हो तो comment section खुलाए, मैं सबको reply देता हूँ, और अगर मेरी मैनत बहुत जादा अच्छी लग गई है, तो हो सके तो अपने किसी दोस्त के साथ share कर देना, चैनल को subscribe भी करवा देना, ठीक है, और हमें सब अपना ख्याल में को खुश रहा हूँ, जाए हिंद, बंदे म सबस्क्नि को上 kan खुश में और वी लगल्ग, घिक है दो diff miel अई से आच बशेश के तो ऑ खुश ऑ कि दोफ़ एंगरा में जायरा का दलनी को सकता है झाल